स्वाच भारत मेशन के अंदरगरत हर ग्राम पंचायत में एक समदाइक शुचाले करवाया जा रहा है लेकिन जिम्मेदारों की बड़ी लापरवाही के चलते सरकार की मंच्छा पर पानी फिरता नजर आ रहा है जहां गाओं को खुले में शोचे मुक्ते दिलाने के लिए सरकार के तमाम दावोर प्रियासों पर अब भी सवाल उठने लगे हैं समदाइक शुचाले में महीनों से ताला लटक रहा है जिसे ग्राम इन खुले में शोच जाने के लिविवश हैं लाखों की लागत से बना समदाइक शुचाले में हमेशा ताला लटका रहता है पूरा मामला हमीरपूर जनपत के राठ विकासकर्ण शेत्र के ग्राम पंचैत बकरई का है गाव की ही ग्राम इन कारूप है कि समदाइक शुचाले का निर्मान मानक के नुसार नहीं कराय गया है जैसे बॉण्डरी फटने लगी है इतना ही नहीं समदाइक शुचाले में ना तो पानी की टंकी की विवस्था है और ना ही बिजली की कभी कभार जब खुलता है तो ग्रामनों को शोचक्रिया के लिए पानी इधर से उधर लाना पड़ता है पानी इधर उधर से लाना पड़ता है प्रधान वर सचीव की मनमानी के चलते महीनों भीत जाने के बाद भी समदाइक शुचाले का कारे अभी तक पूर्ण नहीं को इसकी स्वीधार नहीं मिल पा रही है हालाकि ग्रामनों ने बताया कि गाउआब में को ही विकासकारी घ्राम प्रधान और सचीव की तरफ से नहीं कराए जा रही है ग्राम नें उचादिकार्य से अधर से जिम्मेदारों फर कड़ी कार्वाई की मांग कीए तो इसमें क्या समस्या सै पानी की व्योष्षिता नहीं है तो फिर पाना नी कहां से लियां कभी के बार खुलता है कभ से कभ से खुलने लगा है अचा इससे पहले बंद रहा दादा क्या नाम है किस गांसे हैं आप कोठा से दो जो गिराम बखराई में जो सामदाक सवचाले बना हुगा तो इसमें क्या समस्या है ना कशुना अना पानी जिद्धीवा न जा रिज ट्रॉक्त आंप विश्टा नहीं है क्या किसे पानी के में ट नहीं अचंश पहर था बनागी आप वहांुश के ब्रना कोल्च किया खुलता है कभी कित्र उत्रावरा सव कौन सा काम है बकराई जो सामदाग सोचा ले ते इसमें क्या समस्य आ रही है उसमें पानी की टंक ही नहीं है और लाइट की विवस्ता कुछ भी नहीं है और चार से आठ दिन में खुलता है कभी कभार खुलता कभी नहीं खुलता कभी नहीं खुलता कभी नहीं खुलने लगा प्रद्धान ने कुछ नहीं बोला बोलो रहा तो हो जाएगा हो जायेगा क्या सचे ओगावमें कभी आते हैं कभी नहीं आती है